आज के वक्त के अंदर एआई का इस्तेमाल हर कोई पर्सन कर रहा है, चाहे वो बच्चा हो चाहे वो बूढ़ा हो, सभी जिन्हें एआई का इस्तेमाल कर रहे हैं। यदि आप ऐसा बोलते हैं कि मैं एआई का इस्तेमाल नहीं करता हूं तो आप गलत हैं। डे टू डे लाइफ के अंदर एआई जो है आपसे घिरी हुई है, आप किसी न किसी चीज के अंदर एआई का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब ये एआई का इस्तेमाल कैसे कर रहे हैं तो जरा इसको थोड़ा सा समझते हैं। देखिए, आप सब व्हाट्सएप का इस्तेमाल जरूर करते होंगे, व्हाट्सएप के अंदर आप चैट करते होंगे। चैट के अंदर कभी आपने नोटिस किया है कि आप जो गूगल कीबोर्ड का इस्तेमाल करते हैं वो भी एक एआई का पार्ट है? कैसे, जरा इसको समझते हैं। देखिए, चैट के अंदर यदि आप किसी अपने फेवरेट पर्सन को मैसेज करते हैं, जैसे कि मैं गुड मॉर्निंग मैसेज करना चाहता हूं, तो आप क्या करते हैं, गुड लिखते हैं, ऑटोमेटिकली आपके पास नेक्स्ट वर्ड आपको दिखने लग जाता है मॉर्निंग। जैसे आप मॉर्निंग प्रेस करते हैं आपके पास ऑटोमेटिकली एक सन का साइन आपके पास आ जाता है, मतलब एक आपके पास इमोजी निकल के आपके सामने आ जाती है। कभी आपने ये सोचा है कि ऐसा क्यों आया है? ये सब कुछ आया है एआई की हेल्प से। यस, ये सारा कुछ है एआई की हेल्प से। यहां तक एआई नहीं रुका हुआ है, इसके अलावा भी बहुत सारी जगह पर आप एआई का इस्तेमाल करते हैं और आपको पता भी नहीं होता है। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं ड्राइवरलेस कार का। ड्राइवरलेस कार तो एक बहुत बड़ी चीज होती है, एक छोटी सी चीज पे आते हैं। कार आज के टाइम के अंदर हर कोई चलाता है, चाहे वो छोटी कार चला रहा हो चाहे वो बड़ी कार चला रहा हो, हर कोई कार चलाता है। कार के अंदर आज के टाइम के अंदर एक बहुत ही अजीब सा सिस्टम लगा हुआ आता है और वो होता है ऑटो पार्किंग सिस्टम। अब किसी की कार के अंदर ऑटो पार्किंग सिस्टम नहीं होता है तो आपके पास पार्किंग सजेशन सिस्टम जरूर लगा होता है, जिसकी हेल्प से यदि आप रिवर्स के अंदर पार्किंग कर रहे होते हैं तो आपके पास स्क्रीन के ऊपर ऑटोमेटिकली आपको इंडिकेट कर दिया जाता है कि कहां पे पार्किंग करना आपके लिए सेफ है और कहां पे पार्किंग करना अनसेफ है। ये सारी चीजें किसकी हेल्प से हो रही है? एआई की हेल्प से हो रही है। तो ये सारी चीजें देख के कभी ना कभी आपके माइंड में जरूर आया होगा कि क्यों ना हम भी ऐसा कोई सिस्टम बिल्ड करें, या फिर हम भी क्यों ना ऐसा सिस्टम बनाएं किसी कंपनी के लिए या फिर हमारे खुद के लिए। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको यह बताने वाला हूं कि आप एआई के अंदर अपना करियर कैसे बना सकते हैं, इसका क्या रोड मैप होने वाला है, कैसे आप बिगिनिंग से स्टार्ट करेंगे और एक गोल अचीव कर पाएंगे, और यदि आप किसी कंपनी के अंदर ट्राई करने जा रहे हैं तो उस वक्त आपकी सैलरी क्या होने वाली है और कौन-कौन सी ऐसी टॉप मोस्ट कंपनियां हैं जो एआई में आज के टाइम के अंदर काम कर रही है।
तो आज की इस वीडियो के जरिए हम पूरा डिटेल के साथ सीखने वाले हैं। यदि आपको भी machine learning, Python, data science and data analytics जैसी फील्ड में अपने आप को ग्रो करना है तो इसके लिए WsCube Tech के ऑनलाइन एंड ऑफलाइन बने बैच के अंदर ज्वाइन करके आप अपने स्किल को इंप्रूव कर सकते हैं। इसके लिए दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल करके आप हमारी टू डेमो फ्री क्लासेस ले सकते हैं। Hey everyone, once again welcome to WsCube Tech, myself Gaurav, और आज के इस वीडियो के जरिए हम जानने वाले हैं कि एआई के अंदर हम हमारा करियर कैसे बना सकते हैं। देखिए, एआई artificial intelligence सब लोग ने नाम सुना है और सब लोग किसी ना किसी तौर पे यूज कर रहे हैं। ऐसे मैंने बहुत से एग्जाम्पल दिए हैं और भी बहुत सारे एग्जाम्पल दे सकता हूं जिसके अंदर एआई का इस्तेमाल आज के टाइम के अंदर हो रहा है। जाने अनजाने में आप कहीं ना कहीं एआई का इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन यदि आप ये सोच रहे हैं कि क्यों ना हम भी ऐसा कुछ एआई का सिस्टम बनाएं, तो फिर उसके स्टेप कहां से शुरू करनी है। तो पहले जानते हैं रोड मैप क्या होने वाला है एआई को सीखने के लिए। देखिए, एआई आपके पास एक बहुत ही वास्ट रेंज के अंदर आती है, जिसके अंदर आपके पास हार्डवेयर भी आता है, सॉफ्टवेयर भी आता है। लेकिन हमारा मेजर फोकस आज यहां पे होने वाला है सॉफ्टवेयर पार्ट के ऊपर। मतलब वो सिस्टम कैसे डिजाइन होगा, यस, मतलब उसके अंदर कैसे वो सिस्टम डालेंगे किसी हार्डवेयर के अंदर, किसी हार्डवेयर के अंदर कैसे उसके अंदर कोडिंग लिखी जाएगी, उसके ऊपर हमारा फोकस होने वाला है। तो यदि हम एक एआई के चार्ट को देखें तो एआई के चार्ट के अंदर बहुत सारे सब डोमेन होते हैं जिनको हमें स्टेप बाय स्टेप सीखना होता है। यदि मैं एक सब डोमेन का चार्ट यदि आपको लोगों को यहां दिखाऊं तो सब डोमेन का चार्ट में क्या होगा, सबसे पहले आपका एआई आएगा, उसके अंदर थोड़ा सा आप जाएंगे तो आपका मशीन लर्निंग आएगा, उसके अंदर थोड़ा सा और जाएंगे तो आपका डीप लर्निंग आने वाला है, और यदि इन सभी चीजों को कवर अप के ऊपर बात करें तो आपका डेटा साइंस आने वाला है। तो बेसिकली यदि आप एआई सीखने जा रहे हैं तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट आप मशीन लर्निंग, डीप लर्निंग और डेटा साइंस को सीखेंगे, उसी की हेल्प से आप आगे बढ़ेंगे एआई के अंदर। अब रोड मैप के अंदर बात करें तो सबसे पहले यदि आप एआई में काम करना चाहते हैं तो आपको कोई ना कोई एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज चूज करनी पड़ेगी। वो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आप किसी को भी चूज कर सकते हैं, चाहे आप पाइथन चूज कीजिए, चाहे आप आर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज चूज कीजिए, चाहे आप जूलिया प्रोग्रामिंग लैंग्वेज चूज कीजिए, किसी भी तरह की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज चूज कर सकते हैं। लेकिन आज के टाइम के अंदर यदि मैं बात करूं एआई के अंदर सबसे ज्यादा काम आने वाली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कौन सी है, तो वो है आपके पास पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। जैसे आप किसी चैट बॉट के अंदर चैट करते हैं तो उसके पीछे कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज लगी हुई है, तो वो आपके पास पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज लगी हुई है, जिसकी हेल्प से एआई आपसे बातें करता है और एआई आपके काम को आसान करता है। तो फर्स्ट स्टेप क्या होगा, आपको पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखनी पड़ेगी। पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज एक ऐसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जहां पे एआई के पहले से बने हुए कुछ मॉड्यूल्स हैं जिनका इस्तेमाल करते हुए आप किसी भी तरह का एआई सॉफ्टवेयर बना सकते हैं और आप इसे कहीं पे भी बिल्ड कर सकते हैं। पहला स्टेप हो गया हमारा एक programming language, right. Programming language को हमने कवर अप किया। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद आपको डेटा के साथ खेलना आना चाहिए। अब डेटा के साथ खेलना कैसे आना चाहिए? देखिए, जब आप रियल वर्ल्ड डेटा सेट के ऊपर बात करते हैं तो रियल वर्ल्ड डेटा सेट के अंदर आपके पास डेटा किसी भी फॉर्मेट के अंदर आ सकता है। वो आपके पास इमेजेस की फॉर्मेट में आ सकता है, वो आपके पास टेक्स्ट की फॉर्मेट में आ सकता है, वो आपके पास पी डी एफ की फॉर्मेट में आ सकता है। वो किसी भी फॉर्मेट में जब आपके पास डेटा आता है तो उस डेटा को आपको क्लीनिंग करना होता है। मतलब बेसिकली वो डेटा जो होता है उससे आप एआई का मॉडल नहीं बना सकते। एआई का मॉडल बनाने के लिए आपको एक सिंपल टैबुलर डेटा की जरूरत पड़ती है और आपको उस डेटा को एक टैबुलर डेटा में कन्वर्ट करना आना चाहिए। इसके लिए आपको कुछ छोटी मोटी चीजें सीखनी पड़ेगी, जैसे कि मैं बात करूं आपको माईएसक्यूएल सीखना पड़ेगा, आपको एक्सेल सीखनी पड़ेगी। एंड अब इसके अंदर ऐसा नहीं है कि एक्सेल आप बहुत ही ज्यादा एडवांस में सीखे, नहीं, एक्सेल आपको लिमिटेड सीखनी है, एक्सेल सीखनी पड़ेगी। एंड उसके बाद पाइथन के कुछ मॉड्यूल्स जैसे कि पांडास, नमपाई, मैटप्लॉटलिब, सीबॉर्न, ये कुछ मॉड्यूल्स हैं पाइथन के, और आपके पास एसक्यूएल है और एक्सेल है। ये सब मिलकर क्या करते हैं, डेटा की क्लीनिंग करते हैं ताकि आप एक बहुत अच्छा एआई का मॉडल बना सकें, राइट। डेटा को क्लीन करने के लिए आप इन सब चीजों का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट प्रोसीजर में आता है डेटा की एनालिसिस। ऐसा नहीं है कि डेटा आपके पास आ गया और आप डायरेक्टली उसके ऊपर काम कर गए और आपको मशीन लर्निंग मॉडल बना दिया, नहीं। देखिए, जब आपके पास डेटा आता है तो उस डेटा के अंदर आप भी सोचते होंगे कुछ हमारे पास यूजफुल डेटा होता होगा, कुछ हमारे पास अनयूजफुल डेटा होता होगा, राइट। तो यहां पे बात करें तो आपके पास रियल वर्ल्ड डेटा के अंदर ऐसी बहुत सारी चीजें आती हैं जो आपके लिए यूजफुल नहीं होती है, जिनका कोई काम नहीं होता आगे की चीजों के लिए। तो उस सिनेरियो के अंदर आपको डेटा की एनालिसिस करना आना चाहिए कि कौन सा डेटा हमारे लिए यूजफुल है, कौन सा डेटा हमारे पास यूजफुल नहीं है, क्या डेटा, कौन सा डेटा क्या रिप्रेजेंट कर रहा है और वो आगे चलते हुए क्या हमें आइडेंटिफिकेशन देगा। ये चीजें हमें जाननी जरूरी होती है। उस डेटा का ट्रेंड्स क्या है, ये सारी चीजें हमें जाननी होती है। इसके लिए हम यूज करते हैं डेटा एनालिसिस को। तो आपको यहां पे डेटा एनालिसिस सीखनी होती है। नेक्स्ट स्टेप के अंदर हम आगे बढ़े तो अब आप रेडी हैं मॉडल बनाने के लिए, एआई के मॉडल बनाने के लिए। उसके लिए आपको आनी चाहिए मशीन लर्निंग। अब मशीन लर्निंग के अंदर भी बहुत से पार्ट होता है, तो मैं बेसिकली केवल आपको यहां पे बात करूंगा, केवल मशीन लर्निंग आनी चाहिए। मशीन लर्निंग के अंदर हम पार्ट की बात करें तो सुपरवाइज होता है, अनसुपरवाइज होता है, रेनफोर्समेंट मशीन लर्निंग होती है। तो ये तीनों पार्ट आपको कवर अप करने आने चाहिए। पहले आपको क्या करना है, मशीन लर्निंग कंप्लीटली सीखनी है कि मशीन लर्निंग से आप प्रेडिक्शन कैसे करते हैं, फोरकास्टिंग कैसे करते हैं। नेक्स्ट मैं बात करूं आपके पास यहाँ पे क्लस्टर कैसे करते हैं, तो ये सारी चीजें आपको आनी चाहिए। तो ये हो गया आपका मशीन लर्निंग का पार्ट।
अब बात करें तो रियल वर्ल्ड डेटा जो होता है वो छोटा डेटा नहीं होता है, वो बहुत ही लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा होता है। जब आप large amount of data set के ऊपर काम करते हैं, उसके ऊपर लार्ज एंटिटीज के ऊपर काम करते हैं, तो उस वक्त आपके पास मशीन लर्निंग आपके पास आपकी हेल्प कम कर पाती है। तो वहीं पे आपके पास रोल करता है डीप लर्निंग का। तो आपको सीखनी चाहिए डीप लर्निंग। यस, फिर आपको डीप लर्निंग सीखनी है। डीप लर्निंग से आप क्या बना पाएंगे, मॉडल बना पाएंगे। अब ये मॉडल तो बन गए हमारे। मॉडल बनने के बाद अब हम क्या करें, तो मॉडल को डिप्लॉय करना है। कहां डिप्लॉय करना है, या तो आपको एप्लीकेशन पे डिप्लॉय करना है या फिर आपको क्या करना है, वेबसाइट पे डिप्लॉय करना है। यदि आप सोच रहे हैं कि मैं किसी हार्डवेयर पे डिप्लॉय करूं तो वो भी आप कर सकते हैं। उसके लिए देखिए, यदि मैं बात करूं एप्लीकेशन और वेब के ऊपर बात करें तो उसके लिए आपको छोटी सी एक चीज आनी चाहिए, that is a Flask module, जिसके थ्रू आप इनकी ए पी आई बना पाएंगे और फिर उस ए पी आई को अटैच कर पाएंगे किसी के भी साथ पे। अब ए पी आई क्या चीज होती है, तो जब आप इस कोर्स को करेंगे तो उसके अंदर आपको ए पी आई के बारे में समझाया जाएगा, कैसे कनेक्शन होता है इन सब का आपस में। सेकंड चीज बात करें यहां पे, यदि आपको हार्डवेयर के अंदर इनबिल्ट करना है तो उसके लिए आपको फिर रास्पबेरी पाई आपको आना चाहिए, जिसकी हेल्प से वो कोड कैसे इनबिल्ट किया जाता है वो आपको समझ में आएगा। Then next, अब हम बात करें अब हम क्या करें। अब आपका मॉडल बन गया है, आप उसे एंजॉय कीजिए, रन कीजिए। लेकिन यहीं पे इसी प्रोसेस के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है जो कि आपको आनी चाहिए। देखिए, ये तो हो गई हमारे पास प्रोग्रामिंग स्किल्स, हमारे पास टेक्निकल स्किल्स, लेकिन इसके साथ साथ हमें कुछ सॉफ्ट स्किल्स के बारे में भी नॉलेज होनी चाहिए। अब ये सॉफ्ट स्किल्स क्या होती है, जैसे कि डेटा का क्या ट्रेंड्स है, डेटा क्या कहना चाहता है, उसके बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए। इवन that आप किस कंपनी के लिए काम कर रहे हैं या किस डोमेन के लिए काम कर रहे हैं, उस डोमेन की नॉलेज होनी चाहिए। यदि आपको डोमेन की एक्सपर्टीज नहीं है तो जब आप डेटा क्लीनिंग करेंगे तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स आने वाली है। तो इसलिए आपको क्या करना है, पहले आपको थोड़ी सी डोमेन की नॉलेज लेनी है। इसके साथ साथ आपको कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए। अब आप बोलेंगे कम्युनिकेशन स्किल्स क्यों अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि जब आप डेटा गैदर करने चलते हैं, डेटा को इकट्ठा करने चलते हैं, तो ऐसा नहीं है डेटा आपको कहीं से भी मिल जाएगा, नहीं, आपको यहां पे डेटा को इकट्ठा करने के लिए आपको एफर्ट करनी पड़ेगी, क्योंकि आप एक बहुत अच्छा प्रोजेक्ट बनाने जा रहे हैं। तो उस वक्त आपके पास आप कैसे डेटा को इकट्ठा करेंगे, किस जगह से कैसे की डेटा की डिमांड करेंगे, कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, तो ये भी एक मैटर करता है। तो बेसिकली ये कुछ स्टेप्स थे जिसकी हेल्प से आप दो हज़ार चौबीस के अंदर एआई को सीख सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि यदि हमने इस एआई को सीख लिया तो हमारी सैलरी क्या रहने वाली है। तो बेसिकली गाइस मैं सैलरी की बात करूं यहां पे, तो सैलरी एक एवरेज एआई डेवलपर की बात करूं तो वो रहने वाली है फाइव लाख। यस, मैं ऐसा नहीं बोला, गूगल के ऊपर आप जाके सर्च कर सकते हैं। एक एवरेज आपके पास AI Engineer की बात करें यहाँ पे तो एवरेज सैलरी रहती है फाइव लाख से स्टार्ट होती है। और यदि आप इसके अंदर अच्छा करते हैं, बहुत ही आप यहाँ पे प्रो लेवल पे चले जाते हैं, तो फिर सैलरी आपके पास twenty four lakh, थर्टी लाख तक आपकी चली जाती है। और यदि ऑन एन एवरेज सैलरी की बात करूं तो ये एट टू नाइन लाख तक आपके पास होती है। ऐसी कौन कौन सी कंपनियां हैं जो ये सैलरी देती है हमें? तो ऐसी बहुत सारी कंपनियां हैं, जैसे कि आपको एग्जांपल के स्टार्टिंग में बताया था मैंने यहाँ पे कि आप गूगल कीबोर्ड का इस्तेमाल करते हैं, तो गूगल जैसी कंपनी है यहाँ पे क्या करती है, AI Engineer को हायर करती है। इसके अलावा माइक्रोसॉफ्ट हो गई, लिंक्डइन हो गई, आपके पास फेसबुक हो गई, इंस्टाग्राम जैसी कंपनी हो गई, जोमेटो हो गई, ऐसी बहुत सी कंपनियां हैं जो आज के टाइम के अंदर एआई डेवलपर को हायर कर रही है। तो आज के टाइम के अंदर एआई की डिमांड बहुत बढ़ रही है, क्योंकि मार्केट में किसी ना किसी तौर पे अपने सिस्टम के अंदर एआई को इनबिल्ड किया जा रहा है, मतलब एआई को लगाया जा रहा है, जिसकी हेल्प से मार्केट में एआई डेवलपर की जो डिमांड है वो बहुत ही ज्यादा बढ़ रही है। और आने वाले टाइम के अंदर एआई डेवलपर की डिमांड और ज्यादा बढ़ने वाली है, क्योंकि मार्केट में एआई के ऐसे बहुत सारे टूल्स आ चुके हैं जिनकी हेल्प से आपके काम को बहुत ज्यादा ईजी किया जा रहा है। जैसे कुछ एग्जाम्पल के तौर पर बात करूं, चैट जीपीटी आया है अभी दो हज़ार तेईस के अंदर। चैट जीपीटी के आने के बाद में ऐसे बहुत सारे एआई टूल्स आ गए हैं जिसकी हेल्प से आप इमेज क्रिएशन कर सकते हैं। केवल केवल टेक्स्ट से आप क्या कर सकते हैं, इमेज को क्रिएशन कर सकते हैं। इसके साथ साथ केवल और केवल टेक्स्ट से आप वीडियो को भी क्रिएशन कर सकते हैं। तो ये सारी किसकी हेल्प से हो रहा है? ये सारा कुछ एआई की हेल्प से हो रहा है। यदि आप भी ऐसा कुछ बनाना चाहते हैं तो मैंने जो आज आपको रोड मैप बताया उस रोड मैप को आप फॉलो कीजिए। ये रोड मैप कंप्लीट करने में आपको केवल और केवल सिक्स मंथ लगने वाला है। सिक्स मंथ के ड्यूरेशन के अंदर आप ये रोड मैप कंप्लीट कर लेंगे और जैसे आप ये रोड मैप कंप्लीट कर लेंगे आपको स्टार्ट कर देने चाहिए प्रोजेक्ट्स। बहुत अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स बनाने चाहिए। जैसे कि सबसे पहले आप बेसिकली बिगनर प्रोजेक्ट से स्टार्ट करें, जैसे कि आपने हाउस प्राइस प्रेडिक्शन बना दिया, आपने एक मूवी रिकमेंडेशन सिस्टम बना दिया, इमेज क्लस्टरिंग सिस्टम बना दिया, इस तरह से बनाया। फिर आप धीरे धीरे एडवांस प्रोजेक्ट के ऊपर बढ़े, जैसे कि आपने चैटबॉट बनाना स्टार्ट किया, yes, text to image generation project start किया, इस तरह के प्रोजेक्ट। ऐसे करके आप अपनी ड्रीम जॉब को गेट कर सकते हैं और एआई वर्ल्ड के अंदर एंट्री कर सकते हैं दो हज़ार चौबीस के अंदर। तो फिलहाल आज की वीडियो के लिए बस इतना ही रखते हैं। मिलते हैं हमारी अगली वीडियो के अंदर, जहां पे हम इस तरह की और मजेदार इंफॉर्मेशन आप सभी के लिए लेके आएंगे। तब तक आप हमारे साथ यूं ही बने रहिए। Till then, then goodbye.